सुनने में आये कि मौर्या जी मौरा है दिल्ली के वाइफाई के पासवर्ड है कितनी कहानिया बताएं आपको भरी पड़ी हैं और फाइल अभी मुझे लोग देखे गए हैं अगर फाइल का पड़ने तो नजाने कितना भश्टा चार दिखाई देगा केवल एक भी भागता और फिर ये ड्रोन वाला कोई कारकम चला रहें बीजेपी वाले ड्रोन उसी से देखेंगे उपर उपर से देखेंगे बताओ आप अस्पताल जाते हैं ड्रोन की जरूरत है आपको क्या अस्पताल में भीड देखने के लिए लोई अस्पताल जाईए आप सेविर होस्पिटल जाईए पीजी आईए आप जाईए क्या आपको ड्रोन की जरूरत एल्वे सेशन पे चले जाओ आपको जरूरत पड़ेगी ड्रॉन की भीड के लिए देखने के लिए तो दस साल रहकर के इन्होंने हर विवस्ता को खराब किया है हर विवस्ता हर विभाद बरबाद कर दिया यह दावा करते थे कि मेडिकल कॉलेज बना रहे हैं बदाए तेरे मेडिकल कॉलेज नहीं बन पाई जिनको एन्मसी ने मानिता नहीं दी कहीं मानिता मिली है तेरे मेडिकल कॉलेज हैं उनकी स्थिती क्या है कहीं इलाज नहीं मिलना गरीब को एक जिलास पतान नहीं बनाया जहां पर दवाई इलाज इंतजाम पूरा मिल जाए गरीब को तो स मोहरा बन गए है वो मोहरा है दिल्ली के वाइफाई के वो पासवर्ड है इन नई तरह की टेक्नोजी तो टेक्नोजी के साथ से बोलना पड़ आ है आप समझ गया है कौन मोहरा है सुनने में आया कि मोहरा जी मोहरा है दिल्ली के वाइफाई के पासवर्ड है अगर दिल्ली वाले किसी से तो बताओ सरकार चलेगी ऐसे क्या सरकार चलेगी बताओ और जिनोंने बिगाड़ा है सब कुछ क्या वो लोग ठीक करेंगे और सबसे गंभीर सवाल मैं आपके सामने रखता हूँ मुझे याद है कि इस प्रदेश के गवर्णर थे हमें चिठी लिखते थे और अखवार में सरकार को समाजवादियों को बंदाम करने के लिए जातिवादी का अरोब लगाते थे बताओ कोई है कहीं कोई जो गिंती करे कौन कहां बैठा है बताओ मुख्यमंत्री जी कौन है मुख्य सचिव कौन है प्रमुख्य सचिव कौन है ग्रह और बेभाग में कौन कौन कहां बैठा है सोचिए आप आप भी तो थे कभी कभी उठाते थे सवाल जाती बात का तो आप बिशार कर ये गंबीर सवाल है यूपी ऐसे नहीं चलेगा यूपी की जनता को इनोंने दोखा दिया है यूपी की जनता का इन्होंने सब कुछ बरबात कर दिया मुजट की बात तो लोग सवामे होगी कि यू पी वो क्या मिला हलां कि प्रेस के सामने में ने कहा कि अगर पुर्वांचल एक्सप्रेज़े में केबल 25 किलो मिटर ये सरकार बना दे थी तो दिल्ली से भागल पुर तक आप एक्सप्रेज़े पे चले जाते जिस गाओं में जितना बना करके छोड़ दिया हम लोगों ने उस गाओं से आगे एक इंच जमीन नी सरकार ने लिए अगर कोई गाजीपुर का हो तो वो जानता होगा पखन पुरा तक छोड़ की जिस सड़क उसके आगे नी सड़क जा पाई तो अगर वो सड़क बन जाती जो पैकेज दे ने बिहार को और बिहार की बाड़ कैसे रुखेगी बिना यूपी की बाड़ को 30-40 जिला तो हमारे बाड़ में प्रभाद बिपे थें नेपास से बात्चीत किये बिना और यूपी की बार को रोके बिना बिहार की बार कैसे रुख जाएगी यूपी की बार नहीं रुखेगी तो इसलिए आप खेल देखिए डिल्ली के वाइफाई के पासवर्ड का